नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं नॉर्मल AC और Inverter AC के बारे में कि अगर आप AC लेना चाहते हैं तो कौन सा आपके लिए बेहतर है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। भारत में कई राज्यों में इन दिनों खूब गर्मियाँ पड़ रही है। गर्मी इतनी है कि लोगों का घरों से बाहर निकलना भी मुश्किल हुआ जा रहा है, तो वहीं घरों के अंदर भी गर्मी ने लोगों का हाल बेहाल किया है। इस मौसम में गर्मी से बचने के लिए लोग तरह तरह के तरीके आजमा रहे हैं। इसमें सबसे कारगर तरीका है घरों में AC लगवाना। AC कूलर के मुकाबले थोड़ी महंगी ज़रूर आती है, लेकिन AC कूलर के मुकाबले घर को जल्दी ही ठंडा करता है। मार्केट में दो तरह के AC मिलते हैं, जिनमें एक तो होते हैं नॉर्मल, तो वहीं दूसरे होते हैं Inverter AC. दोनों ही AC की कीमतों में और स्पेसिफिकेशन में थोड़ा फ़र्क होता है। आपकी ज़रूरत और बजट के हिसाब से आपके लिए कौन सा AC फ़ायदेमंद है, चलिए आपको बताते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं Inverter AC के बारे में, क्योंकि Inverter AC हमारे लिए फ़ायदेमंद होते हैं। अगर AC खरीदने के लिए लोगों की पहली चॉइस की बात करें तो ज़्यादातर लोग Inverter AC ही खरीदना पसंद करते हैं। बहुत कम लोग होते हैं जिन्हें नॉर्मल AC पसंद आता है। Inverter AC और नॉर्मल AC को तुलनात्मक तौर पर देखें तो Inverter AC आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। सामान्य AC जब चलाया जाता है तो ऑन होने के बाद ठंडी हवा फेंकना शुरू करता है और ऑफ करने के बाद हवा फेंकना बंद कर देता है। लेकिन वहीं अगर Inverter AC की बात की जाए तो इसमें एडवांस टेक्नोलॉजी होती है। यह कमरे को ज़रूरत के अनुसार ठंडी हवा देता है। जब कम हो, गर्मी होती है तो इसमें बिजली की खपत भी कम होती है। चलिए अब बात करते हैं Inverter AC के बारे में कि Inverter AC महंगी होती है या सस्ती। क्योंकि Inverter AC में आपको ज़्यादा सुविधाएं मिलती है, इसलिए Inverter AC की कीमत सामान्य AC के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा होता है। अगर आपका बजट कम है तो आप Inverter AC के बजाय सामान्य AC खरीद सकते हैं, लेकिन आपके पास ठीक-ठाक बजट है तो फिर आपके लिए Inverter AC ही बेहतर विकल्प है। तो उम्मीद करते हैं आपको पसंद पता चल गया होगा कि Inverter AC और नॉर्मल AC में कौन सा अच्छा है और आपके लिए जो भी अच्छा है वो आप खरीद सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त हुआ। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।